पठान के बाद फैंस शाहरुख खान की अपकमिंग मूवीज को लेकर बहुत एक्साइटेड हैं। उनके पास जवान से लेकर टाइगर वर्सेस पठान तक कई बड़ी फिल्में हैं। फिलहाल वो साउथ डायरेक्टर एटली की जवान और राजकुमार हिरानी की डॉन की की शूटिंग तय समय पर खत्म करना चाहते हैं। अब डॉन की को लेकर नया अपडेट सामने आ रहा है कि इस फिल्म के लिए वो आर्मी ऑफिसर के किरदार में नजर आने वाले हैं। Red Sea International Film Festival में शाहरुख खान ने खुद कहा था कि डॉन की उन लोगों की कहानी है जो घर वापस आना चाहते हैं। हमारे सहयोगी ई टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक शाहरुख खान डॉन की फिल्म में एक आर्मी ऑफिसर के किरदार में नजर आएंगे। सूत्र ने बताया, शाहरुख फिर से वर्दी पहनने के लिए बहुत एक्साइटेड हैं। वास्तव में अगर आप अनाउंसमेंट का वीडियो देखते हैं तो पैंट से लेकर टी शर्ट तक, यानी लुक से एक हिंट मिलता है। ये ऐसा लुक है जिसे सेना के जवान ट्रेवल करते समय या आराम करते समय पहनते हैं। इससे पहले शाहरुख खान ने स्क्रीन पर कई बार वर्दी पहनी है। वो फौजी मैं हूं ना और जब तक है जान में ऐसा कर चुके हैं। फैंस को उनका वर्दी वाला लुक काफी पसंद है। Dunki की बात करें तो इसे अभिजीत जोशी ने लिखा है और ये इसी साल दिसंबर महीने में रिलीज हो सकती है। हालांकि इसकी रिलीज में थोड़ा बदलाव हो सकता है क्योंकि शाहरुख खान की जवान भी डिले हो रही है। इसे साउथ के डायरेक्टर एटली बना रहे हैं। दोस्तों, आपको हमारी वीडियो और वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं और भी ऐसी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले।